Hello friends, welcome to Divya's kitchen. Friends, आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी डिलिशियस Eggless brownie, और वो भी सबके फेवरेट बिस्किट्स oreo के साथ। oreo भी सबको पसंद है, brownie भी सबको पसंद है। हम इसे टी टाइम में भी इंजॉय कर सकते हैं, आप बच्चों को स्कूल टिफ़िन में भी दे सकते हैं। क्यों कितने सारे काम आएगी ना ये ये और ये इतनी टेस्टी है कि आप इसे एक बार बनाएंगे तो आप इसे रेगुलर बनाते रहेंगे तो भी आपका मन नहीं भरेगा। कैसे बनेगी oreo क्रंच brownie, चलिए बने रहिए मेरे साथ वीडियो में, बट उससे पहले मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यहाँ मैंने लिया है कंपाउंड चॉकलेट। आप चाहें तो आप नॉर्मल जो चॉकलेट मिलती है डेयरी मिल्क या अमूल, आप वो भी ले सकते हैं जो आपको इजीली मिले। और रूम टेम्परेचर पे बटर, ये अमूल का बटर है, आप आराम से हमारे घर में होता है। अब इसे हम मिक्स कर लेंगे क्योंकि हम इसे करने जा रहे हैं मेल्ट। आप चाहे डबल बॉयलर मेथड में कीजिए या माइक्रोवेव में 30 सेकेंड के लिए। मैं इसे माइक्रोवेव में 30 सेकेंड के लिए कर रही हूँ। ये देखिए 30 सेकेंड बाद हमारा ये मिक्सचर ऐसा हो गया है। अब इसे आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए ताकि चॉकलेट और बटर एकदम इकट्ठे हो जाएं। देखिए शाइनिंग कितनी अच्छी आई ना, ये हमारा गनाश तैयार हो गया। अब रूम टेम्परेचर पर ही यहाँ पर दूध ले रही हूँ मैं और उसमें डाल रही हूँ सिरका, क्योंकि हमें यहाँ पर दूध को फाड़ना है, कर्डल करना है। आप थोड़ी देर के लिए इसे छोड़ देंगे ना तो देखिए ये इस तरह से अच्छे से कर्डल हो गया है। बस इसी तरह का हमें मिक्सचर चाहिए हमारी एक बढ़िया brownie तैयार करने के लिए। अब हम मिक्स करते हैं सारे अपने ड्राई इंग्रेडिएंट्स। एक बड़े सारे बोल के ऊपर रखिए आप छन्नी, क्योंकि ड्राई इंग्रेडिएंट्स को छानना बहुत ज़रूरी है ताकि उसमें कुछ इम्प्योरिटीज़ हों तो वो छन्नी में ही रह जाएं। मैदा, आप इसे आटे से भी बना सकते हैं, लेकिन कुछ टेक्सचर में फ़र्क आ सकता है, तो मैं प्रेफर करूंगी कि आप इसे मैदा से बनाएंगे तो बहुत बढ़िया रिजल्ट आएगा। पिसी हुई चीनी, आप इसे भी इसमें मिक्स कीजिए। आप चाहें यहाँ पे जैगरी पाउडर यूज़ कर सकते हैं, ब्राउन शुगर यूज़ कर सकते हैं, जो आपके पास हो। कोकोआ पाउडर, क्योंकि ये चॉकलेट फ्लेवर में होता है, ये अनस्वीटेंड है, इसे भी हम अपनी छन्नी में डाल देंगे। इन सबको हम इकट्ठा एक बार ही सीव करेंगे। बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा हमारी brownie को बहुत अच्छा टेक्सचर देने के लिए, राइस देने के लिए ये दोनों हेल्प करेंगे। अब इन्हें हम छान लेंगे। ये देखिए, अब इसे स्पून की हेल्प से आप छान लीजिए ताकि इसमें कुछ भी इम्प्योरिटीज़ हों तो वो छन्नी में रह जाएंगी। बट यहाँ पर ना ये शुगर के क्रिस्टल्स हैं, क्योंकि घर में ही हमने पीसी थी चीनी, तो आप इसे वापस ऐड ऑन कर सकते हैं। अब इसे हम स्पून की हेल्प से एकदम से इकट्ठा कर लेंगे ताकि ये सब जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो एकदम इकट्ठे हो जाएं।
चलिए अब इसे भी हम साइड करते हैं। अब ओरियो क्रंच brownie है तो ओरियोज हमें चाहिए। ये देखिए, ये मेरे पास चॉकलेट की फिलिंग वाले ओरियो मिले थे मुझे, आपके पास वो वेनिला क्रीम वाले भी मिलते हैं ना, वो भी ले सकते हो। ये तीन चार मैं साइड में कर रही हूँ, ये हमारी गार्निशिंग में हेल्प करेंगे। अगर आपको ऊपर कोई लेयरिंग या गार्निशिंग नहीं करनी तो आप सब डाल दीजिए। ये मैं तीन चार अलग कर रही हूँ। और बाकी ओरियोस को ना आप इस तरह से हाथों से अच्छे से क्रंच कर लीजिए, जैसे तोड़ लीजिए। जितना बारीक आप इसे तोड़ सकते हैं ना, आप इसे तोड़ लीजिए। ये देखिए, अब देख रहे हैं ना, अच्छे से जितने हो सकते थे मैंने इन्हें अच्छे से तोड़ लिया है। अब मैंने यहाँ पर दूध लिया है ये बड़े से कप में। ये नॉर्मल रूम टेम्परेचर पर ही दूध है, बॉईल किया हुआ दूध है, लेकिन रूम टेम्परेचर पे है। ऑयल डालेंगे इसमें, ये कुकिंग ऑयल है, लेकिन आप ध्यान रखिएगा कि किसी भी ऐसा ऑयल यूज़ करना है जिसमें कोई स्मेल नहीं होती वैसा, नहीं तो वो हमारी brownie में या आपके किसी भी बेकिंग आइटम में वो स्मेल बहुत ख़राब लगती है। अब ये जो दूध है हमने कर्डल करा था ना सिरका डाल के, ये वो है, इसे भी हम इस ग्लास में मिक्स कर देंगे। अब इसे हम अच्छे से हमने ना इन सब चीज़ों को एक साथ कर लेना है ताकि ऑयल भी इकट्ठा हो जाए। अब ये हमारी बेकिंग टिन है जिसे हम अच्छे से ग्रीस करके, डस्टिंग करके हम इसे साइड में कर लेते हैं। ये सब प्रेपरेशंस हम पहले कर रहे हैं ताकि हमारी फटाफट से हम बना सकें। लीजिए, अब मैंने यहाँ पे ड्राई इंग्रेडिएंट ले लिए हैं क्योंकि हम सब तैयारी कर चुके हैं। इसे हमने छान लिया है, गनाश तैयार हो गया है, हमारा दूध का मिक्सचर तैयार है, ओरियो काट लिया हुआ है हमने। अब ओरियोस को मैं इस मिक्सचर में डाल दूंगी। बड़े अच्छा फ्लेवर आता है ओरियो के, जो क्रंच आता है ना जब मुंह में, बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है। इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब देखोगे ना हल्के हल्के से दिख रहे हैं क्रंचेस, बहुत बढ़िया लगेंगे। ये जो गनाश हमने सबसे पहले तैयार करा था चॉकलेट और बटर के साथ, ये वो है। इसे भी हम इसमें हम मिक्स कर लेते हैं। और दूध, दूध का जो मिक्सचर हमने अभी तैयार करा था ऑयल और कर्डल्ड मिल्क के साथ, वो इसे एक बार मिक्स कर लेते हैं ताकि अगर कहीं बॉटम में कुछ बैठ गया हो, कोई ऑयल या दूध, तो वो हम इसमें मिक्स हो जाए। अब आप बैचेस में इसे मिक्स कीजिए। अगर आप इकट्ठे डाल देंगे ना तो एक तो आपकी ओवर मिक्सिंग हो जाएगी, आपको बहुत हार्ड मिक्सिंग करनी पड़ेगी। तो और कभी क्या हो सकता है, मैंने जहाँ पे जितनी क्वांटिटी दी है आपको, हो सकता है कि उसे दो चम्मच ज़्यादा लगे या दो चम्मच कम लगे, क्योंकि ये मैदा के ऊपर डिपेंड करता है ना कैसा टेक्सचर है उसका। इसे आप धीरे धीरे से बहुत सॉफ्टली आप इसे मिक्स कीजिए कट एंड फोल्ड मेथड से। यहाँ ना आपने स्पून से करना है, मिक्सर ब्लेंडर कुछ नहीं चलाना। इसको धीरे धीरे आप मिक्स कीजिए और इस तरह से हमारा एक बैटर तैयार हो गया। अब इसे बेकिंग टिन में हम ट्रांसफ़र करते हैं।
बहुत बढ़िया brownie बनने वाली है, आप ज़रूर इसे पसंद करेंगे, आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। लीजिए अब इसे टैप टैप करते हैं ताकि इसमें कुछ एयर बबल्स हो वो निकल जाए। अब आपने को याद होगा कि हमने बिस्किट्स अलग रखे थे ना, वो हम कब यूज़ करेंगे? जब हमारे केक को बेक होने में 10 मिनट रह जाएंगे ना, तब हम रखेंगे इसके ऊपर वो। 30 मिनट के लिए हम इसे बेक करने जा रहे हैं प्री हीटेड अवन में। लीजिए तैयार हो गए हमारे brownie, बढ़िया सी। देख रहे हैं ऊपर मैंने वो 10 मिनट पहले मैंने ये ओरियोज उसके ऊपर सेटल कर दिए थे जो बिल्कुल सिंक नहीं हुए हैं। आप चाहें तो तोड़ के डालिए। अब इसे ठंडा होने के बाद डीमोल्ड कीजिए और एंजॉय कीजिए अपनी brownie जो बनी है oreo फ्लेवर में। चाय के साथ लीजिए, पार्टीज़ में एंजॉय कीजिए, बच्चों को टिफ़िन बॉक्स में दीजिए, ये किसी भी आप रूप में से इंजॉय कीजिए, सबको बहुत पसंद आती है। मेरे बच्चों को स्पेशली बहुत पसंद आती है, मेरे घर में हर दूसरे दिन डिमांड होती है इसकी। तो आप भी एक बार ट्राई कीजिएगा, I am sure आपको और आपके बच्चों को ना ये ज़रूर पसंद आएगी। और मुझसे ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने एक्सपीरियंसेस, और बने रहिए Divya's Kitchen में, देखते रहिए, वीडियो को लाइक कीजिए। And thank you, thanks for watching Divya's Kitchen.